नवश्कार मेरे यूटू परिवार को कैसे आप सब दोसमें मेरे चैनल हिल्स हाट टो हाट में आप सबका स्वाकत है आज एक नए डुपलेक्स विला का रिवियू आप सबको में दिखा रहा हूं यह विला गेटिट टाउंशिप में कमलवा गाजा के पास में है 30 पीट की इ दोस्तों इस्ट फेसिंगे विला आएगा सामने इसमें पार्क है अंदर का अगर मैं लेकर चलो तो देखिए अंदर यह पार्किंग है आप कोई भी बड़ी गाड़ी इसमें आराम से पार्क कर सकते हैं और छोटी इस तरह को टू विला अभी नियूलिक एंस्ट्रक्शन ह अभी कोई रहता नहीं इसमें जस्ट फिनिशी हुआ है यह देखिए यह हॉल है जैसे आप एंटर करते हैं हॉल यह टीवी का एक छोटा पैनल इहां बनाए हुआ है सेड़े के नीचे भी थोड़ा बहुत जगेस में है इस हॉल में एक आपको वाश्रूम मिलेगा पूरे इस घर में फॉल सिलिंग है देखिए सामने किचनेट किचन भी इस्ट की डिरेक्शन में ही बनाए हुआ है दोस्तों हाइवे के नजदीक में यह विला है पूरी टाउंशे में हाइवे के बिलकुल लगी हुई है मार्केट सब नजदीक में है किचन आप देख सकते हैं आपको मिलेगा 1050 स्क्वार फीट उसके ऊपर करेबं 2200 कंस्ट्रक्शन है यह देखिए यह कॉमन वाश्रूम है यह बाहर जो ट्रॉइंग रूम में हमाना आएंगे उनके लिए वाश्रूम दिया हुआ है बैटरूम में सप्रेट वाश्रूम है चार वाश्रूम आपको मि बनी हुई है दोस्तों पूरा फिनिश रहे है आप आके इसमें रह सकते हैं यह देखिए साइज बैटरूम का काफी अच्छा है वाटरूम सब बनी हुई है वाश्रूम में भी टायल काफी अच्छी क्वालिटी के लगी हुई है देखिए और फॉल सिलिंग बैटरूम की और यह जो आप दोट देख रहे हैं यह वेंटिलेशन के लिए पूरी च्छत तक जाएगा यह स्पेस और यहां से आपके एसी के जो टक्ट है जो तार है वो सब यहां से जाएंगे यह देखिए और सब्सक्राइब यहां कि इसमें एसी की फिटिंग और वायर की जो फिटिंग है वो की हुई है पाइप डला हुआ है जब हम उपर को जाते हैं तो सीडिंग को क्रॉस करने के साथ एक छोटा स्पेस आता है यह वाला यहां पर आप अपना मंदिर आराम से बना सकते हैं य अरफ दिशान कोड में है इस्ट की डिरेक्शन और नौर्थ की डिरेक्शन इसमें यह ऊपर भी चोटा होल यह आपर और दो बैड्रूम उपर में है यह देखिए एक बैडूम यह इसमें भी पूरी फॉल सिलिंग आपको मिलेगी यह सॉरी हॉल whiskey से व। वहां है वाल के साथ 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 है। आपको बालकणी हो में ते आपको मिलेगी। पुरिच जाहा है। भ। पूरे फॉल्सलिंग किया हुआ पूरे फॉल हो जाए बैडरूम हो तो सब में आपको मिलेगा अब हम बाहर बालकनी के तरफ चलते हैं देखें यह बालकनी है यह बालकनी फेलशेफ में है यह काफी अच्छा साइजस का और सामने का कुछ इस तरह किसा आपको नजरा मिलेग यहां सामने यह ओपन पार्क पूरा तो यह देखिए सामने पूरा ओपन मिलेगा आपको एक तो तीस फिट की रोड है फिर पार्क रहे हैं और यहां पर पूरी बसा उता है और यहां पर फ्लैट विलाड डुप्लेक सब बने हुए हैं बहुत यह अच्छी सुसाइटी है यह यहां तो टोटल इसमें तीन बैटरूम है है दो हॉल और चार वश्रूम, एक किच्चन और दोस्तो इस पेस काफी अच्छ था है छोटी दूबिय के लिए तससा ध technically बहुत अच्छा है देखिए फॉलसुलिंग दिफरेंट है नीचे वाले में भी डिफरेंट है यह आपको बता रहा था जहां से ए-सी के और फिर वाइ-फाइ के या आपके के वायर जाएंगे तो घहर में कोई वायर आपको दिखेंगे नी वाटरोब इसमें इसमें भी बना हुआ है बैटरूम में यह वाश्रूम में टाइल की क्वालिटी भी काफी इच्छी इनने की हुई है यह देखिए अब हम उपर च्छाथ की तरफ चलते हैं दोस्तों कंस्ट्रक्शन अच्छा है इसका काफी अच्छा है च्छा बना सकते हैं इस पूरे में पर यहां पर लगा सकते हैं आराम से च्छाथ यह हमारी च्छाथ है डॉप लॉड टॉप फ्लोर से भी इसका बहुत ही बहतरी ना और शानदार भी आपको मिलेगा दोस्तों जल्दे से जल्दे आप आएं साइट को देखें इस विला को देखें अगर आपको गेटेट टाउंशिप मचीए तो अच्छा उप्शन आपको मिलेगा एसी लाग इसका प्राइजि से साथ किलमेटर का इसका डिस्टेंस पड़ेगा बगल में रिलाइन स्मॉल है स्कूल आसपास है हॉस्पिटल जो नियरेस्ट है डॉक्टर क्लेनिक है फिर उसके बाद सेंटर होस्पिटल है तो फसलिटी आपको यहां पर सारी मिलेंगी वीडियो अच्छी लगे तो इसक को सब्क्राइब करें थैंक यू